नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो वेरीफाइड होने वाले छात्रों को सिर्फ मिलेगा पैसा, इसके साथ साथ जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ उनके बारे में बात करूंगा। परसेंटेज को लेकर एकदम क्लियर स्पष्ट जो है क्लैरिटी आ चुकी है, कितना चाहिए, इससे कम है तो आपका कोई भी कैटेगरी हो मायने नहीं रखता। जो बातें मैं आपको बताऊंगा, इसके अलावा छात्रों का विरोध जो है, इधर वो ट्विटर के माध्यम से हो, ज्ञापन सौंपना हो या फिर घेराव करना हो कार्यालय का, वो सकारात्मक नतीजे के रूप में बदल रहा है। जी बिल्कुल, क्या हो रहा है कि इसका कहीं ना कहीं असर समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों पर पड़ रहा है। सारा कुछ कवर करूंगा, लेकिन उससे पहले नीचे देखो सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस कर दो और बन जाओ इस फैमिली का हिस्सा बेल आइकन को प्रेस करते हुए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी देते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शासन को भेजी छात्रों की मांग। जी हाँ, समाज कल्याण विभाग ने ओबीसी छात्र छात्राओं को scholarship के लिए पैंसठ दशमलव दो फीसदी कटाव करने की आपत्ति को शासन को भेजा है और अंकित अधाना और विपिन चपराना के नेतृत्व में छात्रों ने दो दिन पहले ही उक्त कटाव पर आपत्ति जताते हुए विरोध किया था। छात्रों के अनुसार इस कटाव से हजारों ओबीसी छात्र फेलोशिप नहीं पा पाएंगे और कहीं न कहीं ये एक वास्तविकता है। हालांकि गवर्नमेंट अपना रूल नहीं चेंज करने वाली है। पैंसठ।
दो परसेंट से कम जिसका भी है, ज़रूरी नहीं कि वो ओबीसी हो, जनरल एस सी एस टी, हर किसी के साथ ये नियम लागू करने की बात जो है वो कही जा रही है कि भाई पैंसठ परसेंट, पैंसठ दशमलव दो परसेंट से कम है तो आपका फॉर्म वेरीफाइड हो ना हो, पैसा तो एकदम नहीं आएगा। ये हो गई एक बात, समझ गए। इसके अलावा अगर आपको बता दूं तो इसके बाद करीब दोपहर में एक से डेढ़ बजे के बीच में एक scholarship का वीडियो आपको मिलेगा, जिसमें मैं अधिकारियों का जो भी कॉल रिकॉर्डिंग है वो आपको वीडियो के अंदर ऐड करके सुनाऊंगा। तो be be ready for that. और आप लोग ट्विटर पे जाके फॉलो कर लो, वहाँ पे मैंने ट्वीट किया, रिट्वीट करो, शेयर करो। बाकी का आने वाले समय में कैंपेन की ज़रूरत पड़ सकती है, जब आप लोग जुड़े रहोगे तभी ना ट्वीट कर पाओगे, अदरवाइज कैंपेन में पार्टिसिपेट कैसे कर पाओगे।
एक छोटा सा आर्टिकल है आज के न्यूज़पेपर में, समाज कल्याण में तबादलों में हुई जमकर मनमानी। जी हां, शासन की रिपोर्ट में अमर उजाला में छपी खबर की पुष्टि। निदेशालय ने पूछा कौन जिम्मेदार, क्या की कार्रवाई, सामने आ चुके हैं बड़े घपले। जी हाँ, और जैसे क्या था कि पिछले कई सालों से जो बाबू थे, जो अधिकारी थे, वो समाज कल्याण विभाग में एक ही जगह पे तैनात थे। अब क्या हो रहा था, नज़दीकी कॉलेज वाले उनसे संपर्क साध के छात्रवृत्ति में घोटाला कर रहे थे। लेकिन उन सारी चीज़ों को अमर उजाला ने किया प्रकाशित, और अब क्या है कि अब कहीं ना कहीं निदेशालय स्ट्रिक्ट हो रहा है और इस पर कोई ना कोई एक्शन ज़रूर से लेगा। ओवरऑल मेरा कहने का यही मतलब है कि आप लोग अगर एक्टिव हो जाओ तो शासन प्रशासन हर कोई छात्रों की सुनेगा, हर कोई युवाओं की मांग को पूरा करेगा। बशर्ते आवाज़ उठाने वाले में दम होना चाहिए और आवाज़ जिसने उठाया उसके साथ है एक बहुत बड़ा कारवां होना चाहिए, यानी कि बड़ी संख्या में सपोर्ट होना चाहिए। आप लोग समझ रहे हो कि नहीं? तो सबसे पहला काम, आप लोगों की तरफ से मुझे वैसा रिस्पॉन्स ही नहीं दिख रहा है।
ना आप लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किए हो, ना आप लोग दोस्तों में शेयर करते हो, ना ही ट्विटर पे फॉलो किए हो। तो मैं कैसे मानूँ कि आप लोग खुल के सपोर्ट कर रहे हो और आपकी scholarship आ ही जाए और आप ट्विटर कैंपेन को सक्सेसफुली करा पाओ।
इसके अलावा कई ऐसे छात्र हैं जिनका फॉर्म वेरीफाइड हो चुका है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से, तो जिनका भी फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाइड है वो लोगों को उतना परेशान नहीं होना है, निश्चिंत रहें। हाँ, आने वाले समय में जो भी अपडेट होगी वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारा कुछ बता दूंगा। हालांकि अभी तो थोड़ा सा वेट करो, पंद्रह अप्रैल से क्या होगा कि आप लोगों का जो भी पैसा है वो भेजा जाएगा। जी हाँ, पंद्रह अप्रैल से आप लोगों का जो पैसा है वो भेजा जाएगा, पोर्टल को भी दोबारा से ओपन कर दिया जाएगा। और ये जानकारी मिल रही है कि पच्चीस अप्रैल तक सभी वेरीफाइड वाले पात्र छात्रों का, जिनका पैंसठ दशमलव दो परसेंट से ज़्यादा है, उन सभी की scholarship उनके खाते में भेज दी जाएगी। तो एकदम ये बात क्लियर है, स्पष्ट है, इसमें ज़रा भी कंफ्यूज नहीं होना है। बाकी का इसके बाद वाले वीडियो में कुछ और भी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा, डिस्कस करूंगा और अधिकारियों का कॉल रिकॉर्डिंग आपको एड ऑन करूंगा। इस वीडियो पर डेढ़ सौ लाइक कर दो एक बजे पहले तक। सर जी scholarship फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, रिजल्ट ना आने की वजह से फ्रेश का फॉर्म भर
तो scholarship का स्टेटस काफ़ी तेज़ी के साथ इसी वीक बदलेगा। तो इस दौरान आपको कहाँ से scholarship का स्टेटस चेक करना है, गूगल या क्रोम पर सरकारी जॉब फाइंड्स टाइप करके सर्च कर देना और यहीं से आपको पहला इंटरफेस दिख जाएगा यूपी scholarship स्टेटस। नीचे जाओगे तो कई सारे लेटेस्ट जॉब वैकेंसी तो जान सकते हो, लेकिन यहाँ से आप क्या काम करोगे, सीधा सा आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आ जाना है। फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका कैटेगरी है, आप इस पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस चेकआउट कर सकते हो। जब भी स्टेटस बदलेगा मैं वीडियोस के माध्यम से आपको बता दूंगा और यहीं से आप एफ एम एस के थ्रू अपना पैसा भी चेकआउट कर सकते
भर सकते हैं। बिल्कुल दोबारा से भी आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए इन्होंने एक हज़ार छिहत्तर पे कंप्लेन दर्ज कराया था और अब क्या आया है कि निदेशालय द्वारा कार्यालय में अवगत कराया गया है कि कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं को छोड़कर अन्य दसमोत्तर कक्षाओं के ऐसे छात्र जिनकी मेरिट कट ऑफ पैंसठ दशमलव दो परसेंट या फिर उससे ऊपर की है, वो छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति का भुगतान उन्हीं का किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैंसठ दशमलव दो प्रतिशत की मेरिट कट ऑफ के, के सभी पात्र छात्रों को लाभान्वित किया जा सका है। बजट के अभाव में बाकी छात्र छात्राओं को लाभान्वित नहीं किया जा सका। साथ ही अवगत कराना है कि छात्रवृत्ति योजना बजट आधारित योजना है। विभाग में बजट की उपलब्धता के अनुसार छात्र छात्राओं को गत वर्ष के मेरिट के आधार पर लाभान्वित किया जाना उसका प्राविधान है, बिल्कुल। और इनके हिसाब से कि बजट अगर दोबारा से रिलीज होता है तो पैसा भेजा जाएगा। रियलिटी ये है कि बत्तीस सौ करोड़ का बजट पास हुआ था, हज़ार करोड़ का अभी भी बचा हुआ है, आठ सौ करोड़ का। तो उस पैसे का आप दो ना भाई, पैसा जब है तो फिर क्यों उसको झूठ बोलना, या फिर आप पूरा ऑफिशियल डाटा निकालो कि इस डिस्ट्रिक्ट में इतने छात्रों को इतना करोड़ बांटा गया, यूपी पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट इतना इतना करोड़ बांटा गया, टोटल इतना खर्च हुआ, इतना बजट पास हुआ, ऐसा आप एक कंप्लीट ब्यौरा दो ना, तब छात्र माने, समझ गए। तो ये सारी चीज़ें हो गई।
तो यही सारी चीज़ों पे बात करना था। बाकी का जो भी अपडेट होता है वीडियो के माध्यम से, मेरा पूरा प्रयास है कि आप तक सारी चीज़ें ऑथेंटिक रूप से पहुँचें और मैं इस कार्य को कर भी रहा हूँ। आने वाले समय में करेक्शन और दोबारा से जब फॉर्म भरने के लिए पोर्टल खुलेगा तो चैनल की आपको सख्त ज़रूरत पड़ने वाली है दिशा निर्देशों की, तो आप लोग सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। I hope कि आप लोग जुड़ गए, इस चैनल पर ट्रस्ट करते हो। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।